हेलो दोस्तों, welcome to easy investing. तो आज हम एक ऐसे etf के बारे में बात करने वाले हैं जो कि मार्केट में काफ़ी Safe etf माना जाता है, क्योंकि देखिए बाज़ार अभी बीते कुछ दिनों से एक नए हाई पे नए हाई लगा रहा है। तो ऐसे में अगर कोई रिटेल निवेशक इस समय फ्रेश निवेश करना चाहता है और उसे कहीं ना कहीं मार्केट में ये डर है कि यहाँ से क्या मार्केट में आने वाले समय में गिरावट हो सकती है, तो उन्हें अभी के टाइम में किसी Safe etf में फोकस करना चाहिए और उन्हीं में से एक ऐसे Safe etf के बारे में हम आज बात करने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं उस etf के बारे में। तो देखिए ये है ICICI प्रूडेंशियल का Nifty 100 low volatility 30 etf और इस etf का प्राइस है 23.38 रुपीज़ आज की डेट में। और इस etf की खास बात यह है कि यहाँ पर जो आपका पैसा लगता है वो Nifty 100 के में से बेस्ट ऐसे 30 स्टॉक में लगता है जिसमें कि वोलेटिलिटी काफ़ी कम होती है, यानी low volatility वाले स्टॉक को इनमें शामिल किया जाता है जिनका बीते एक साल में सबसे कम वोलेटिलिटी हो। तो ऐसे Nifty 100 में से 30 स्टॉक को इस etf के पोर्टफोलियो में रखा जाता है। और इस etf का एक साल का return भी देखेंगे तो काफ़ी अच्छा है, ऐसा नहीं है, यहाँ पर Safety के साथ return भी आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। 45% के return Safety के साथ आप समझ सकते हैं बहुत ही अच्छे return है। और यहाँ पर सारे लार्ज कैप stocks हैं, यहाँ पर आपको ना तो मिड कैप देखने को मिलता है ना ही स्मॉल कैप देखने को मिलता है। और यहाँ पर जो थोड़े से हाईली जो वोलेटिलिटी वाले स्टॉक होते हैं उनको इसमें शामिल नहीं किया जाता है। जैसे कि आपने कई बार नोटिस किया होगा Nifty 50 में भी कुछ ऐसे स्टॉक होते हैं जो काफ़ी वोलेटाइल होते हैं, लाइक अडानी के स्टॉक जो होते हैं या मेटल के कुछ स्टॉक जो होते हैं, तो ऐसे स्टॉक में काफ़ी वोलेटिलिटी होती है, तो उन्हें उस उन, उन स्टॉक को इनमें नहीं शामिल किया जाता है। तो जिस वजह से यहाँ पर आपका Safety ज़्यादा हो जाती है। तो मार्केट जब परफॉर्म करेगा तो यहाँ पर आपके return तो अच्छे होंगे, पर गिरावट में ज़्यादा गिरावट आएगी नहीं इस etf में। और वैसे ही आप यहाँ देख भी सकते हैं, इसका चार्ट देख रहे हैं बीते एक साल का, तो यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस कर पा रहे होंगे कि यहाँ पर कोई गिरावट हमें देखने को नहीं मिल रही है, खास करके कोई बड़ी गिरावट नहीं है। गिरावट जो मार्केट में थोड़ी बहुत होती है तो उसमें मुश्किल से 2-3% 4% ही गिरावट इसमें आती है। देख सकते हैं कोई बड़ी गिरावट नहीं है, 3%, 2%, 2.5% ऐसे ही गिरावट आती है। तो ये etf swing traders के लिए तो उतना बेटर नहीं है, पर investors के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। देख सकते हैं यहाँ पर कोई बड़ी गिरावट नहीं है, तो ये कांस्टेंट return निकाल कर देता रहता है अपने निवेशकों को। और साथ ही साथ यहाँ पर वॉल्यूम का भी कोई इशू नहीं है। देख सकते हैं 28,50,000 का वॉल्यूम जनरेट हुआ है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, तो कह सकते हैं कि यहाँ पर लिक्विडिटी का कोई इशू नहीं है। और साथ ही साथ अगर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर etf का सिंबल जरूर नोट कर लीजिएगा। इस etf का जो सिंबल होने वाला है वो है L O W V O L I E T F, यानी लो वॉल I E T F। और यहाँ पर आप इसका, ऐसा नहीं है etf नया है, मार्केट में इसे काफ़ी टाइम हो चुका है, काफ़ी लंबे समय से ये मार्केट में है। ऑल पे लगाकर इसके चार्ट को देखेंगे तो आप क्लियरली देख पाएंगे ये etf आया था जुलाई 2017 में, जो कि काफ़ी टाइम हो चुका है इस, इसे मार्केट में। पर वो बात अलग है, इस etf के बारे में ज़्यादा लोगों को नॉलेज नहीं है, तो जिस वजह से हमने ये सोचा कि इस etf को भी हमें कवर करना चाहिए। और मार्केट में जब ऐसी तेज़ी होती है या फिर मार्केट लाइफ हाई पर होता है, तो आप, आप में से अगर कोई सेफ निवेशक है और फ्रेश बाइंग करना चाहता है किसी etf में, तो ऐसे etf में बाय कर सकते हैं जहां पर वोलेटिलिटी काफ़ी कम होती है और Safety के साथ आपको अच्छे return भी मिल सकते हैं। बाकी चलिए बता दें, जिस इंडेक्स को ये कवर करता है वो है Nifty 100 low volatility 30। और यहाँ पर आप इस इंडेक्स के बारे में सारा कुछ पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर इस etf का जो वेटेज वगैरह है, या मतलब कि जिन जो जो सेक्टर को इनमें शामिल किया गया है उनका जो वेटेज है वो आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पर एफएमसीजी में 25% देखने को मिल जाता है, फिर फाइनेंशियल सर्विसेज में 13%, हेल्थ केयर में 13%, आईटी में 10%, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स में लगभग 10%, टेली कम्युनिकेशन में 3% और कंस्ट्रक्शन और मटेरियल्स में 3%। और ऐसे ही आप सारे देख सकते हैं। यहाँ पर आपको लगभग सारे सेक्टर कवर हो जाते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियरली पूरा डिटेल्स में कि इस इंडेक्स को कैसे डिज़ाइन किया गया है। आप यहाँ पूरा डिटेल में पढ़ सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं Nifty 100 low volatility 30 index aims to measure the performance of low volatility securities in the large market capitalisation of segment. और यहाँ पर आप सारा क्लियर कर सकते हैं कि ये कैसा इंडेक्स डिज़ाइन किया गया है। और यहाँ पर आपको 30 स्टॉक का पोर्टफोलियो देखने को मिलता है, तो नाम से ही पता चलता है। और return वगैरह आप यहाँ देख सकते हैं, बीते एक साल के return 41% या 40% के ऊपर के रहे हैं और 5 साल का जो सी ए जी आर रहा है वो 21% से ऊपर का रहा है, जो कि Nifty 50 से काफ़ी बेटर निकल के आता है। और यहाँ सिंस इंसेप्शन देख सकते हैं 18.8% के return है, जो कि बहुत ही अच्छे return कहे जाते हैं। और देख सकते हैं सेक्टरों का वेटेज और यहाँ पर टॉप 10 स्टॉक का जो वेटेज देखने को मिल जाता है आप यहाँ देख सकते हैं। हिंदुस्तान यूनिलीवर का लगभग 4.5% है, सन फार्मास्यूटिकल्स का 4%, आईटीसी 4%, ICICI bank 3.88। और यहाँ पर जितने भी स्टॉक आपको देखने को मिल रहे हैं ये सभी बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर हैं और ये मार्केट की तेज़ी में तो पार्टिसिपेट करते ही करते हैं, और क्योंकि ये फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है तो मार्केट जब गिरता है ना तो ये काफ़ी कम गिरते हैं as compare to mid cap के स्टॉक या फिर जो स्मॉल कैप के स्टॉक होते हैं। तो जिस वजह से यहाँ पर एक Safety हमें देखने को मिल जाती है। तो अगर आप सेफ निवेशक हैं तो इस etf को अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा आने वाले समय में आप बना सकते हैं, क्योंकि मार्केट लगातार हाई पे हाई लगा रहा है। तो वैसे में आप अगर कहीं से प्रॉफिट बुक करते हैं तो आप अपना पैसा यहाँ पर भी चाहे तो निवेश कर सकते हैं, या फिर आप मार्केट में थोड़े बहुत करेक्शन का भी चाहे तो वेट कर सकते हैं। और बाकी बताना चाहेंगे, यहाँ पर आप एनएसई की वेबसाइट पर आकर इस etf के बारे में डिटेल्स में चीज़ें देख सकते हैं और पूरा डेटा यहाँ आप देख सकते हैं।
आप यहाँ पर बीते एक महीने का डेटा देख रहे हैं और यहाँ पर आप सिंबल वगैरह देख सकते हैं और बाकी आप यहाँ देख सकते हैं टोटल ट्रेडेड क्वांटिटी। यहाँ पर आपको बीते एक महीने का जो डेटा है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको लिक्विडिटी का कोई इशू नहीं है, अच्छी खासी ट्रेडेड क्वांटिटी मतलब कि वॉल्यूम यहाँ पर अच्छा खासा जनरेट होता हुआ देखने को मिल रहा है। देख सकते हैं क्लियरली बारह लाख, सैंतीस लाख, सोलह लाख और पैंतालीस लाख, बयासी लाख और यहाँ पर छत्तीस लाख, सात लाख, सोलह लाख, तो मतलब वॉल्यूम की कोई इशू नहीं है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा हाई वॉल्यूम है। और यहाँ पर जो डिलीवरी क्वांटिटी है वो भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर डिलीवरी परसेंटेज काफ़ी अच्छा आता है। तो ये etf अगर आ, आप सेफ इन्वेस्टर हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है ये। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं, अगर आप इस etf में निवेश करने वाले हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो पहली बात जिस बात का आपको ध्यान रखना है, तो जैसे कि हमने वीडियो के शुरुआत में ही बोला था कि मार्केट अभी लाइफ हाई पर खड़ा हुआ है और कल ही Nifty 50 ने एक फ्रेश हाई बनाया है। तो ऐसे में आपको ध्यान ये रखना है कि अगर आप इस etf में इस प्राइस पर अभी बाय करते हैं तो हो सकता है मार्केट में अगर करेक्शन आता है तो इस etf में भी थोड़ी बहुत गिरावट आ सकती है, जिससे आपके return जो है वो निगेटिव में जा सकते हैं। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो अपना नज़रिया जो है वो थोड़ा सा लंबा ही रखिएगा इस etf में, क्योंकि ये जो स्विंग ट्रेडिंग के लिए ये etf उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि स्विंग ट्रेडर की स्विंग ट्रेडिंग के लिए हम अक्सर वो etf प्रेफर करते हैं जहाँ पर वोलेटिलिटी हाई होती है, पर इस etf का नाम ही low volatility है, तो यहाँ पर आपको ज़्यादा गिरावट आती हुई देखने को नहीं मिलेगी, तो जिस वजह से आपको स्विंग ट्रेडिंग में मौके ज़्यादा नहीं बनेंगे। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो अगर आप इस etf में निवेश करना चाहते हैं तो आप चाहे तो इस प्राइस पर भी बाय कर सकते हैं, पर आपके लिए हर गिरावट में एवरेज करने का पैसा होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और चाहे तो आप हर महीने थोड़ा-थोड़ा निवेश कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो मार्केट का थोड़ा सा मार्केट में थोड़ा सा करेक्शन का भी वेट कर सकते हैं। इनकेस मार्केट में थोड़ी बहुत करेक्शन आती है तो आप वहाँ पर फ्रेश बाइंग करने का सोच सकते हैं इस etf में। तो ये था एक डिटेल्ड वीडियो इस etf के बारे में। ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये etf आपको कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी मत भूलेगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।